बिहार के Kishanganj में अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की ब्रांच का मामला गर्माता जा रहा है। वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान ने पार्लियामेंट में दिए गए बयान से मामला गर्मा दिया है। वज़ीर तालीम ने पार्लियामेंट में कहा था कि उस इदारे को शुरू करने में प्रोसेस फॉलो नहीं हुआ और इदारे को लेकर कही जाने वाली बातें झूठी हैं। ये जवाब वज़ीर तालीम ने Kishanganj के एमपी डॉक्टर जावेद के सवाल पर दिया था, जिसके बाद Kishanganj में AMU के सेंटर के वजूद पर ही सवाल खड़े हो गए। हमारे नुमाइंदे शोएब रजा ने इस बारे में Kishanganj के एमपी डॉक्टर जावेद से बात की। उन्होंने कहा कि वज़ीर तालीम को पूरी जानकारी नहीं है।
बिहार के Kishanganj में ये कोशिश लगातार होती रही है कि वहाँ पर जो अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की ब्रांच बननी है वो मुकम्मल हो, लेकिन हाल ही में जिस तरह से हमने देखा कि, अ, संसद में शिक्षा मंत्री की तरफ से ये कहा गया कि जो प्रोसेस है उसको फॉलो नहीं किया गया था, एक तरीके से जो Kishanganj में बनने वाला, बनने वाली जो शाखा थी AMU की, उस पर ही सवाल खड़े हो गए हैं। हमारे साथ Kishanganj से सांसद हैं, अ, डॉक्टर जावेद साहब, उनसे बात करते हैं। डॉक्टर साहब, आप तो मुद्दा लगातार उठाते रहे पिछले दो तीन साल से, तो हम देख रहे हैं उन्नीस के बाद जो शिक्षा मंत्री की तरफ से बात कही गई संसद में, उसके बाद तो Kishanganj के जो, अ, ब्रांच है AMU की, उसके अस्तित्व पर सवाल खड़े हो रहे हैं कि ऐसा कुछ है ही नहीं।
ऐसा कोई सवाल खड़ा नहीं है। ये आ, कल मैंने अपने सप्लीमेंट्री में आ, बजट में बोलते वक्त भी क्लियर किया और उसके इमीडिएटली, इनफैक्ट उसके इमीडिएटली पहले माननीय मंत्री जी से मैं मिलके उनको टीचिंग नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए चिट्ठी दी और फंड्स के लिए दी, और उनसे मैंने कहा कि सर जो आपने कल कहा है वो सरासर उसमें कोई सच्चाई नहीं है।
उन्होंने तो इस बात को ही कहा जी, वो ही
<coughs> पार्लियामेंट में भले ही उन्होंने जो स्टेटमेंट दिया उससे कोई सच्चाई का कोई मेल नहीं है। हमने उनको कहा कि आपको जो भी जानकारी मिली होगी वो गलत है। आपको ये बता दूं कि ये जो फाउंडेशन जब ज़मीन मिलने में लेट हुआ तो वहाँ के लोगों ने लाखों के तादाद में एक दिवसीय धरना किया, जिसके बाद नीतीश जी ने फटाफट हम लोग को ज़मीन उपलब्ध कराई। ज़मीन उपलब्ध कराने के बाद तीस जनवरी दो हज़ार चौदह में श्रीमती सोनिया गांधी जी यूपीए चेयरपर्सन और माननीय नीतीश जी मुख्यमंत्री दोनों ने मिलकर शिलान्यास रखा और उसको चूँकि वो नदी दूर है वहाँ से, लेकिन फिर भी उसको बचाने के लिए एक एम्बैंकमेंट वाटर रिसोर्सेज डिपार्टमेंट की तरफ से दिया। लेकिन हाल उसके बाद जब आप जानते ही हैं बीजेपी जो अकलियत से इतना भेदभाव करती है, उन लोगों ने एक झूठा कंप्लेंट कर दिया एनएमजीसी में, ये कह के कि वो ज़मीन तो नदी में है।
AMU का रोल इसमें किस तरह का है, क्योंकि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की ब्रांच खुलनी है, जाहिर सी बात है, अ, खुद यूनिवर्सिटी कितना लड़ रही है?
देखिए, ऐसा है कि इसमें कोई शक नहीं कि उनके तरफ से भी सहयोग है, लेकिन जितनी बेचैनी हमें और हमारे लोगों को है, जितनी जल्द हमें और हमारे लोगों को है, उतनी जल्द उनमें नहीं दिख पा रही है।
आ, बिल्कुल। आखिरी सवाल ये कि ये जो तमाम चीज़ें हुई हैं और जिस तरह से आप बता रहे हैं कि 2014 में सोनिया गांधी ने इसका शिलान्यास किया किया था, मुख्यमंत्री थे उस वक्त भी नीतीश कुमार, उन्होंने किया था, और 15 में 10 करोड़ रुपए रिलीज भी हुए, और हाँ, फिर अस्तित्व को ही नकार देना।
और नीतीश जी ने दोनों ने, हाँ, यूपी ये बीजेपी गवर्नमेंट ने दिए थे। हाँ, तो इसीलिए तो मैं कह रहा हूँ कि आ, आ, मैंने मैंने कल ही आदरणीय मंत्री जी को कहा कि सर आप फैक्ट्स ये चेक कर लें और जो कुछ अभी हमने डिस्कस किया इनकी जानकारी हमने उनको उपलब्ध कराई और उन्होंने कहा कि हम जल्द ही इस पे मीटिंग रखेंगे और आपको भी बुलाएंगे।
आ, तो सांसद साहब जो डॉक्टर जावेद Kishanganj से सांसद है, और ये जो मामला है Kishanganj में AMU ब्रांच का, यकीनन ये पिछले कई बरस से लगातार चल रहा है, लेकिन जिस तरह से संसद में अब जो बयान आया शिक्षा मंत्री का सामने, उसके बाद यकीनन सवाल खड़े हुए हैं, लेकिन डॉक्टर जावेद कह रहे हैं कि ऐसा होने नहीं दिया जाएगा, बल्कि लड़ाई लड़ी जाएगी। तो यकीनन ये तमाम चीज़ें हम बिहार में भी देख रहे हैं, वहाँ विधानसभा का सत्र चल रहा है, कुछ जो विधायक है वहाँ भी इस इशू को उठा रहे हैं, लेकिन AMU का जो मामला है Kishanganj का, वो एक बार फिर तूल पकड़ता नजर आ रहा है। संसद में भी लगातार इस मामले को लेकर शिक्षा मंत्री की तरफ से जवाब भी आया और Kishanganj से सांसद है डॉक्टर जावेद, उन्होंने भी इस मामले को उठाया। ज़ी मीडिया के लिए दिल्ली से मैं शुएब रजा।